हेलो जैन साथियों मैं गोरो फिर स्वारत करता हूँ अब सभी का हमारे युटूब चैनल गोरोक्मार मैट्स पर आज हम रिजनिंग को पढ़ेंगे आप लोगों मेंसे कुछ लोगों का कमेंट था कि सबसे पहले कोडिन डिगोटिंग स्टार्ट करवाईए लेकिन हम सबसे मैं आप लोको अल्फावेट कर प्लेश को याद होना जरूरी है किल यहां पर यह रहेगा क्या इसका राइट हेट थेक कि यहां से बाइस यह स्टार्ट होगा और यह जाएगा दाये तक ठेक अलफबेटिकल प्लेस को कैसे याद करेंगे देखो यहां पर यहां पर सबसे पहले आप एक ट्रिक्स देखो इजोटी जे ओ टी वाई नए बच्चों को अगर जोटी किवल याद है कि इस जो है इसका प्लेस होता है पांच जे का दस ओ का पंदर टी का बीस और वाई का पच्चिस ठेक जिनको किवल यह पांच लेटर अगर याद होगा तो वह जितने भी लेटर है उन सब को आसानी से बता सकते ह है देखो यहां पर अगर आपसे पूचा जाया है यह ठेक की यह का प्लेस बताओ नेखो यह पर अगर यहां पर हाँ यह से हम आगे पढ़ें यह आई जी तो यह जेख से कितना पीछे चेisf своей कितना हो जाएगा 8 एह नहों कआ में अगर आपसे पूछा चाहे क्यों का प्लेस बताओ क्या होगा क्यों देखो क्यू आर से अगे जब हम बढ़ेंगे ओंप पी क्यूं ओका 15 तो किउना हो जाएगा दूग प्लेस दो का दम आगे ओसे पी क्यूं गितना हो जाएगा 17 अगर अगर Kangعة पूसा जें इंद इंoup बताओり हुअ हंपक्षा कि नियू का प्रेस्थ क्या होगा देखो टी से आगे अग Tu ये यंूह अगर आक प्लेस्थ हुछ कि अगर आप से पूछले आर देखो आर और से आगे आप परो आप लोहों को तो ये एस लेके जट तक तो लेटर याद ही होगा कि बहुत लोग भूल चुके हैं देखें यहां पर आर से जब आगे इसको पढ़ाएंगे तो आर यहां पर टी कितना है बीस और बीस से दो लिटर पहले क्या होगा आर यहां जगा अठार तो आप लोगों को जो इसका प्लेस है य याद होना जरूरी है तब ही आप कोड़ी जोड़ी के कोशन को सालो कर सकते हैं यहां पर चलो कुछ लिटर को हम लिखकर याद करते हैं यह सबसे पर लिए आपको तो इस जोटी पता होना चाहिए जोटी होता है यह 5 10 15 25 एक देखें आपकर जोटी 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 है यह 5 10 15 20 और 20 पर यहां पर कुछ लिटर लिखा है सबसे पहले इसको आप बता हो जैसे यहां पर यह जी के जे पी क्यू कि वी यह के के यह यम ओ इन चलू इन सब प्रेश बेलू बताओ तो कि यहां पर दिया है यह अगर हम यह को यहां पर ऊपर उपर नीचे जबंद कर देए कितना उचाह गए आठ देखें यह और यह वोज़ेगा इसका आठ ठीक जी यहां पर एक चाह बना है यह से ब से काट दिए तकर किवर जल जाइगा है लोगारज सता सासाथ और यहां पर दिया है जजिढ इसक्या होता है कि अलड़कर कीतना हो जाएगा वाल-देहो एक दो-टी चार पांचल शे साथ 8-9-10-11 ग्यारा क्या यहां पर कि this यही तो है न में नीन गwiąजल sector थे देखू यहां पर पी दिया है वह के बात क्या आता है पी वह आमको पता है जोटी में ओ ओ किया आता है पी ओ का प्लेस है पंद्रह तो पी का कितना हो जाएगा सोला जो ते कितना है 20 देखो देखो द्यांसे पटा-पट एक्यों 17 वी 22 यह छह के उजाए कितना 11 यह मुझा एगा 13 वो जाएगा 15 यहन हो जाएगा 14 ठीक और जिल लोगों के प्लेज बने जितना स्पीट के साथ याद होगा होगा कोडिंड रिगोर्टिंग के कोश्चनों को उतना हित्ते सॉल्व कर सकते हैं तो आप लोग इसको अच्छे से याद करेंगे तो कि हम कल अपना कोड़ डिक चप्तर स्टार्ट करेंगे करें आज हम पढ़ेंगे अपना अलफा न्यूमेरिक जो हमारा alphanumeric series है यह alphabetic series का यह type होता है लेकिन हमारे जिस स्लीबस में दिया कि alphanumeric series के बद तो यहां पर हम alphabetic series को नहीं पढ़ेंगे आप लोगों को जो कोशन पूछा जाएगा उसमें आप लोगों को एक स्रीज दिया रहेगा और आपको उसे स्रीज को देखकर कोशनों को आंसर करना होगा हमार पहला कोशन दिया है इसको पढ़ो इसमें भी हमारा सीर भी आप से पंचा गया और यह और कोशनों को पढ़ेंगे और इसे सीरीज को देखकर आप इसका अंसर कर Went तूजAyसे इसमें वहारा पहला कोशन दिया है देखू इस रिस रेलेटेट च्छे कोशन पूछा गया है जिसमें समारा पहला कोशन है कि कौन सा तत्त बाएं से बाएं से चार के दाएं पांचवा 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 एलिमेंट होगा यह पूछा है कि कौन सा एलिमेंट बाएं से चार्थे के दाएं पांचवा होगा ठीक सबसे पहले आप लोग एक कंसेप्ट सीख लो यह हमारा जो कंसेप्ट है यह अलजब सरीज में स्टार्टिंग में सिखा जाता है ठीक सबसे पहले इस कंसेप्टक अभी अगर आपसे कोसिन में दिया रहे है कि बाएं प्लस दाइं ठीक या फिर दाएं प्लस बाएं या फिर दाएं प्लस दाएं या फिर बाएं प्लस बाएं में है तो है तो यहां पर जो इसका सबसे पहला इसको में दी यहां पर ऑखेयो कि यहां पर दोनीत पॉजीच्व सन डिफरेंट कि अभ्यापक रिवारी जोड़ी जैँ ठीक यहां पार मिशासको पहरवर लेंगे मैं प्रुश घाएं और यहां पर भी पोजिशन डिफरेंट तो यहां पर भी इसको जोड़ देंगे और यहां पर दुन पोजिशन जो सीम है तो यहां पर सबसे पहला ले लेंगे दाएं और जो यहां पर पोजिशन जो सीम रहेगा तो वहां पर क्या हो जाएगा माइनस माइनस दाएं ठीक तो यहां पर दोनों है बाएं तो यहां पर है जो लोग कोशन को हिंदी में पढ़ेंगे जो हिंदी में कोशन को पढ़ेंगे तो वहां पर यह है इस कंसेप्ट लगाएंगे और जो लोग इंग्लिस में कोशन को पढ़ेंगे तो वहां उस कोशन को पीछे से स्वादव करेंगे तो उसका जो concept थोड़ा से change है कि यहाँ पर अगर left plus left रहेगा और left plus right रहेगा right plus left और right plus right ठेक तो हाँ पर आप इसको कैसे लिखेंगे जब left plus left रहेगा तो हाँ पर पीछी बाला जो left दिया इसको और आपर दोनों जो position ने same है तो यहाँ पर minus left यहाँ पर पीछे से plus right यहाँ पर पीछे से plus left यहाँ पर दोनों से मैं तो यहाँ पर minus right ठीक तो है हमारा concept इसी काम यूज़ करेंगे चलो देखो इस question को इस question में इसी concept काम यूज़ करेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर question में हमसे पूचा है कि count सकत्त 22 से 4 के दाएं 5 होगा सबसे पहरे जिब सीरी आपको दिया रहेगा उसको आप 55 के element में डिवाइड कर देंगे कि यहाँ पर count करेंगे 5 एक दू तीन चार पांच यहाँ पर का मिदाया माच पह बाएंपको आपको सब्सक्राइब तोरोर्ट ऑ्साइब अक डियुां डिवेंट्ट में पांच प्लस चार प्लसफ जंइब कितन होगात नव मेंने इस पांच से MANकुल अ चाहिए मोंद सब्सक्रा बहुत देख सा एक पशुन में अगला कॉसंदी आ कि कौन सत्त तो बाएं से देखो कि देखने बाएं से चार के नहीं कोशंद तो बाएं सित्था वाय कि यहां ठीक है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां सब यहां पर इसका प्रक्ड के और इसका आंसर नहीं । वाला फोह दूर है गार देखें तो Exactly ए प HERE है यहां पर यहां पर आ जूंदेशन वाला जो कण्सेटिस करें गारे और उसके बाद आप इसी सीरीज को देखकर काउंट करके एलिमेंट को इसका अंसर करेंगे ठीक तो चलिए अब अपना तीसरा कोशन हम देखते हैं कि और इसी पर बेच्ट इसमें किवल कोशन आएगा और इसे कोई भी कोशन नहीं आएगा ठीक यहां पर देखो कि हमारा कोशन नमबर तीन दिया है हिए अ पर पूछा है एक कुछन थोड़ा से डिफिन्ट इसका देख समझो कि दायें से चार की ठीक बीच होगगा कौन सा इलिमेंट थेक तो यहां पर आप चाहरोगा है सबसे पहले इन दोनों के बाहिए कि बराबर दूछा है तक यहां पर भीच बीच बीच को भीच मोइन से लेटर होगा है यहां पर गयारी इहां लोगा niye लीया है कि बाया से पॉअ यह पांच हुआ है और यह दिया है कि दाइय से तो यहां पर आप क्या करोगे स्वेस्ति क्या है तो यहां पर डाइयर में बदल दू यहां पर यहां पर जो पोजीशन हम यहां पर जब करेंगे तो यहां पर टोटल से एक कि अपने से महीं घत की यहां पर देखतों की अग जबम अब से वाइं में बनेंगे कि यहां पर दाये को जब हम बाये बाइं बाइं यहां बढ़ेंगे बाइं कीतना शाएगे अब tweeh pod4 तो ही सो है उतन क्या करेंगे इन दोने को जोड़ कर दो से भाख दिनके तब हमको पाता चल लेगा बीच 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 ते देखा यहां पर फ़ेल्स-थाटे में क्लिस बटने में 2 वा एक कितना आ जाएगा 26 बटने में 2 वा वा अर टेरहमा और तिरहमा किजर से किना जाएगा बांट 170 यहां पर हमारा अंसर हो जाएगा यह अच्छ ठीक यहीं नहोंगा ते रहामा चलिए अब हम कोशन नंबर चार को सॉल्व करते हैं हमारा कोशन नंबर चार दिया है कि निम्न में से बिसन छाटी है यहां पर हमको ऑड़ बताना है कि find the odd one out कि यहां इसमें से एक भिसामें उसको चार यहां पर जो हमारा एक दिया है दिको दिए जखर चलू यहां पर चख करो इसमें से कहने सा खाँ सबसे पहले औप्स नुमबर यह जो दीया है इसको चेक कर हूँ यहाँ पर दिया है टू बी3 द दो बीशने पर सिब्ली कैसे दिया है दो वी और इसके बाद यहां पर तीन डिया है और निक्षित देखों चार और डॉलर ऑच देखों यहां पर चार तखाव चार इसके बाद देखो लिए यहां पर दिखेव के पास और फिर इसके बाद यहां से क्यों के पास एक नेक्स इसका देखो ई-उऔ यू गया 9 के पास पिर जड के पास तो यहां पर आप देखू तो यहां पर पहला दूसरा और तीसरा होँ और आज़ा यहां पर कॉमनन है पहले जा रहा है पीछे और इसके बाद यहां पर हमारा और आंसर तो ऐसे एक उसन आप से घ्जामें पूछी जाएंगे कि ऐसे कितने संके ताच्छर है जिनके ठीक पहले एक अच्छा राता है जिनके ठीक पहले एक अच्छर आता है और नेक्स्ट आ तथा आगे दिया है तथा जिनके ठीक बाद एक आंग आता है यहां पर हमको बताना है कि ऐसा कौन सो सिंबल है ठीक यहां पर ऐसा कौन सो संकेत संकेत क्या सिंबल या प्रतीक ठिख कौन स्य हैं प्रतीक है जिसके पहले एक अच्छा आता और जिसके बाद एक इंक आता है देखोंग करों आपर weights symbol को देखना . होई dollar डालर के भी पहले कैना तो इसके बाद एक बाद एक देखोंग अपर आप count कर रहें एक ठीक । अपर पर दिया है हज के पहले क्या यहां पर अच्छर है नई हज के पहले यहां पर क्या है अंक है तो इसके बाद क्या अच्छर तो इसको में काउंट नहीं करेंगे नेश्ट चलो यहां पर दिया है एक प्रसंटेज के पास परसंटेज के पहली क्या एक अच्छर है यहां पर एक अच्छर है और इसके बाद एक अंक है तो यहाँ पर प्लस एक प्लस इसको भी count करेंगे इसको भी count करेंगे ठीक परसेंटेज के पहले एक अच्छर है इसके बाद एक यहाँ पर अंक है ठीक अब देखो यहाँ पर दस्मलों और दस्मलों के पहले एगर ध्यान से देखो यहाँ पर क्या अच्छर है नहीं इसके पहले अंक है और इसके बाद अंक है लेकिन इसके पहले अच्छर नहीं तो इसके बाद इसको काउंट नहीं गरे इसको देखो C$4 ठीक और यहां पर दूसरा हमारा हो जाएगा देखो percentage और इसके पहले दिया है जे और इसके बाद यह साथ यह हमारा दोनों हो जाएगा अंसर ठीक यह तो आपसे पूछे यह तो आपसे काउंट करके पूछे काउंसर होगा चलो नेक्स देखो आगे जो हमारा को से नमबर छह दिया है यह हमारा लास्ट को सब्सक्राइब कि दो सब 34 ठीक इसके बाद दिया है हच ई कॉपिराइट इसके बाद दिया है सिक्स एच जे और इसके बाद यहां पर दिया है खाली अस्थान ठीक इसी को यहां पर बताना है किसका जो अगला पत कौन सा हुगा और यहां पर क्या दिया है स्पैले 2 तो सबसे पहले दिया तो सबसे पहले यहां पर जो अलिमेंट इसके बाद 2 को छोड़ कर तीसरा वाला थे नेट देख इसके बाद यहां पर यह हो जाएगा अगला वाला परसेंटेज परसेंटेज के बाद हो जाएगा साथ इसके बाद दू छोड़कर यहां हो जाएगा नू देखो यहां पर हमारा आंसर हो जाएगा कि देखो परसेंटेज ठीक और इसकी बाद साथ नो यह हमारा हो जाएगा आंसर ठीक हमें यहां पर क्यों लॉजिक ही डूड़ना था जैसे यहां पर पहले में दिया है कि दो तीन चार देखो दो इसके बाद इसका नेक्स्ट वाला और इसके बाद दो हमको छोड़ कर पहुंचके किस पर तीसरी पर ठीक और इसके पूआ ऐए गोडंजर वाला जेस्ट बी और इसके बाद 2 चोड़ कर कि तने पा गया कोपीराइड ठीक और नेक्सट कर दिया है छे यह और जे का जो अगला next है यह है यह और इसके बाद 2 छोड़कर जे इसके बाद जो हमारा next बनेगा परसेंटेज परसेंटेज का next है चार और 2 को छोड़कर आजाएगा नौ यह हमारा हो जाएगा answer ठीक कि इससे प्रकार से आप लोगों को अलफा निमेरिक स्रीज में question पूछागा कि आप लोगों के सामने question दिया रहेगा और उसमें सभसे पहले एक सीरीज दिया रहेगा पर उसी सिरीज से लिएक nggak ङा कोशन पूचेगा कि उसी सी में से आपको आउसर करना होगा ठीक तो आप इस परिकार से आउसर करेंगे तो यहाँ पर साइसे पहला जो इसमें कंसेप्ट था या प्लस बाये या पो जो बाएं प्लस दाएं तो आपको यह concept पता होना चाहिए और आप इसे प्रकार से जितने पी कोशन आपको मिलेगा आप सबको आसानी से solve कर लोगे तो आप लोगों को जो यह alpha numeric series जो यह topic है complete हुआ अब हम कर code recording chapter को start करेंगे और सभी लोग alphabetical place value को याद करेंगे और कल हमारा code recording recording chapter start होगा तो चलिए है मिलते हैं नेस वीडियो में thank you so much